प्लास्टिक पेंट को बनाने के लिए सबसे पहले प्लास्टिक पेंट को डबे से हम लोग एक बड़े बरतन में डालते हैं और इसको हीलाना बहुत ही जो रही है प्लास्टिक पेंट है जो कलर कांबनेशन का अनुसार मतीन में बनता है उसको आवशकता अनुसार जो है हम ल मोटाई कितनी है पेंट की मोटाई कैसी है ब्रस कैसे चल रही है रोलर कैसे चल रही है उसके अनुसार जो है एक किलो पेंट में जो है करीब करीब जो है 250 ग्राम पानी डाला जाता है एक बड़े कप में पानी जितना रहता है उतना डला जाता है या एक छोटे ग्लास में जि और बड़े डबे में जैसे ऐसे डबे में एक डालते हैं हम लोग और इसमें पानी डालने की कोसिस करते हैं पानी डाल के जो है और काम जैसे ही खत्म होता है तो ब्रस को धोना बहुत जरूरी है अगर brush को नहीं धोया गया तो वो brush खराब हो जाएगा बरबाद हो जाएगा तो काम खतम होने के बाद brush को धोना जरूरी है बहुत अच्छी तरह से धोया जाता है धोया जाता है brush से जो color है वो लिकाला जाता है तो इस तरह से रोलर की life बढ़ती है और जो paint वगरा है वो बरबाद होने से बच जाता है इसी रोलर की मदद से हम लोग plastic paint करते हैं और color से जो है जब ये color का काम खतम हो जाता है तो per day जो है इस brush को साफ करते हैं हम लोग brush को अच्छी तरह से साफ करते हैं और बाद में इसे पानी से धो के भी ये हम लोग कर देते हैं अलग-अलग color में जब डालते हैं तो अलग-अलग इसका इस साफ कर दीजिए इधर से थोड़ा सा अलगा है और उसमें तो यह साफ करने चाओ सकता है जितनी अच्छी तरह से साफ करेंगे उतना ही दुबारे के काम होगा और लास्ट में जो है इसे हम लोग process करते हैं कि पानी से भी धो के roller को ठीक कर दिया जाया तो प्लास्टिक paint करते समय या किसी भी paint करते समय काम कतम होने के बाद ब्लस को धोना जरूरी है साफ करना जरूरी है फिर पानी में डाल के इसको जो है आलक कलर करते हैं इसको गार के हम लोग सब लिका देते हैं तो प्लास्टिक पेंट करने में रोलर का काफी मातो है रोलर को रोज साफ करना है रोज उसको नया कलर में डालेंगे पुराने कलर मे तो इसको साफ करके डालेंगे तो जो भी paint है उसको एक जगा रखके ढखकन लगा देने से lor reconst 육ूप or प्लास्टिक paint है उसकी बरबाद होने की chances कम हो जाती है तो दूसरे दिन यह किया जाता है तो जितने भी बरतर में paint है उसको एक जगा ढाल के उसके फिर धकन बंद करने की